नमस्कार, मैं हूं सौम्या राठी और आप Live Cities देख रहे हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मानसून इस वक्त बिहार पर अपना कहर बरसा रहा है। गंगा नदी जो कि बिहार में पिछले करीब अब डेढ़ हफ्ते से अपने एक लाल निशान से करीब एक मीटर ऊपर बह रही है, उसकी वजह से बिहार के कई जिलों में बाढ़ अपना रौद्र रूप ले चुकी है। कई जिले ऐसे हैं जहां लोगों को अपने घरों से निकलने के लिए भी नाव का सहारा लेना पड़ रहा है, तो कई लोग ऐसे हैं जो अपने जिलों को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर पलायन कर रहे हैं। अब इसी बीच मौसम विभाग ने और कई जिलों के लिए अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग की तरफ से मानसून को लेकर अब क्या जानकारी दी गई है, अब चलिए आपको विस्तार में बताते हैं। मौसम विभाग ने बिहार के तीन जिलों में गरज के साथ भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। बिहार के उत्तर पूर्व भाग के सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया, कटिहार में अधिकांश स्थानों पर बारिश हुई है। वहीं उत्तर मध्य बिहार के सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर में कुछ स्थानों पर भी बारिश हुई है। इसके अलावा बिहार के अन्य जिलों में महज एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हुई है। उत्तर बिहार में एक दो स्थानों पर ज्यादा बारिश देखी गई है। इसमें प्रमुख है सुपौल के बीरपुर, जहां 16 सेमी, भीमनगर में 11 सेमी, सीतामढ़ी के डेम ब्रिज में 9 सेमी बारिश रिकॉर्ड की गई है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बारिश के कारण समस्याएं और बढ़ गई है, जबकि बिहार के दक्षिणी इलाकों में बारिश नहीं होने से गर्मी से लोग परेशान और बेहाल हो चुके हैं। इससे पहले मौसम विभाग ने उत्तर बिहार के 19 जिलों में हल्की से मध्यम बारिश की चेतावनी दी थी। दक्षिण बिहार के 19 जिलों में एक से दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश का पूर्वानुमान बताया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक मानसून की ट्रफ रेखा का पश्चिम भाग हिमालय से होकर गुजर रहा है और पूर्वी भाग हरदोई, पटना, जमशेदपुर, पारादीप होते हुए दक्षिण पूर्व से पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी की तरफ बढ़ रहा है। इसी कारण बिहार के मौसम में बड़ा असर देखने को मिल रहा है। हिमालय की तराई वाले जिलों में बारिश की संभावना अधिक है, जबकि दक्षिण भाग में बारिश का कोई बड़ा सिस्टम एक्टिव नहीं हो रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक मौसम से क्या एक्टिव हो रहे सिस्टम उत्तर बिहार के सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा समेत कई अन्य जिलों में अब बारिश के लिए अनुमान लगाए जा रहे हैं। लेकिन बिहार के कई ऐसे इलाके हैं जहां अभी गर्मी की वजह से परेशानियां बढ़ गई हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बिहार में गंगा का जलस्तर बढ़ जाने की वजह से कई इलाकों में काफ़ी गंभीर समस्याएं पहले ही हो गई है। ऐसे में अगर बिहार में और ज़्यादा बारिश होती है, मूसलाधार बारिश देखी जाती है, तो बिहार में जो बाढ़ की समस्या फिलहाल है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी। और सरकार इसे किस तरीके से संभालती है, किस तरीके से लोगों की मदद की जाती है, इस पर भी हमारी नज़रें बनी रहेंगी। ऐसी अन्य वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल के साथ लगातार बने रहें। अगर आप इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और शेयर करें। अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप Live Cities को Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।